oneplus nord इस फोन को लेके इतना हाइप बन चुका है कि हमने सोचा चलो भैया हम भी अपने ओपिनियन का डंडा गार ही देते हैं। बाय the way मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है जयकांत और आप देख रहे हैं profit xpo 99 channel. Subscribe notification bell याद से दबा दीजिएगा ताकि भैया हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। बाय द वे 15 जुलाई यानी भैया ये दो दिन के बाद से इस फोन का यानी oneplus nord का प्री बुकिंग शुरू हो जाएगा, जिसमें आपको पाँच सौ रुपए देने होंगे इस फोन के प्री बुकिंग के लिए। फोन 21 जुलाई को लॉन्च होगा। अगर प्राइस की बात करें तो भैया लन फन देवादन कुछ भी पता नहीं है इसके प्राइस के बारे में। इस फोन के जो भी स्पेक्स हम आपको बताएंगे 90 टू 95% आपको सेम देखने को मिलेगा और उसी के बेसिस पे हम आपको इसका प्राइस भी बताने वाले हैं। लेकिन बात कर लेते हैं पहले उन बेनिफिट्स की जो कि आपको प्री बुकिंग करने पर मिलने वाला है। आपको एक सरप्राइज बॉक्स मिलेगा जिसमें आपको वन प्लस के मर्चेंडाइज देखने को मिलेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप 31 अगस्त यानी 31 अगस्त तक अपना परचेस कंप्लीट कर लेते हैं तो वन प्लस के तरफ से सेकंड गिफ्ट बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर आपको one plus bullet wireless headset मिल जाएंगे और एक फोन कवर भी देखने को मिल जाएगा। अरे ठहरो ठहरो ठहरो, अपने एक्साइटमेंट की पोटली बना के अपने पिछवाड़े वाले पैकेट में रखिए दबा के अभी, क्योंकि वन प्लस एक चाइनीज कंपनी है। फिर बाद में आप बोलोगे कि भैया चाइनीज वाला फोन है, ये है, फलाना है, ढिनका है, इसलिए मैं पहले ही आपको बता देता हूं कि वन प्लस एक चाइनीज कंपनी है, चाइनीज फोन है। अब लेना या फिर ना लेना ये आप पे निर्भर करता है। अगर आपको लेना है तो आप लीजिए, अगर आपको नहीं लेना है तो आप मत लीजिए। मेरा काम है वीडियो के थ्रू आपको इंफॉर्मेशन देना, जो कि हम आपको देते रहेंगे। Now come to the point. हो सकता है कि आपके दिमाग में एक सवाल जो है फुदक फुदक के आ रहा होगा, 21 जुलाई को जब ये फोन लॉन्च होगा तो आपको पता चलेगा इसका प्राइस। प्राइस पता चलने के बाद अगर आपके अंदर की प्यासी आत्मा का सर फिर गया और फोन लेने का मन नहीं हुआ तो ये पांच सौ रुपए जो आपके लगे हैं प्री बुकिंग में, क्या ये रिफंड होगा? तो देखो भैया, वन प्लस ने ऑफिशियली इस बारे में किसी भी तरह का सूचना नहीं दी है कि ये पैसा आपका रिफंड किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। इसीलिए ये कह पाना मेरे लिए मुश्किल है कि ये पैसा आपका रिफंड हो जाएगा पांच सौ रुपए अगर आप फोन नहीं लेना चाहें तो। तो सोच समझ के पासा फेंकिएगा, समझे कि नहीं। oneplus nord के कुछ स्पेसिफिकेशन सामने निकल के आए हैं, आइए देखते हैं कि वो स्पेसिफिकेशन क्या है, यानी इस फोन में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। इस फोन में आपको डुअल पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगा with twenty is to nine aspect ratio. 6.44 inch का full H D plus AMOLED display आपको देखने को मिलेगा। ये डिस्प्ले वन प्लस का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले होगा। साथ ही साथ इस फोन में आपको 19 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। हो सकता है इस फोन का दो वेरिएंट आपको इंडिया में देखने को मिले। फर्स्ट वेरिएंट में आठ GB RAM L P D D R four X आपको देखने को मिल जाएगा। स्टोरेज एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज और U F S two point one देखने को मिल सकता है। आठ जीबी रैम की चक्री दिमाग में घुमाते हुए अगर इसके प्राइस को कंसीडर किया जाए तो मुझे लगता है कि अप्रॉक्स सत्ताईस हजार से लेके तीस हजार के अंदर इसका प्राइस हो सकता है। बात करें अगर दूसरे वेरिएंट की तो बारह जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज वाला दूसरा वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा। तो भैया सिक्स जीबी रैम कहाँ चला गया, भितलानपुर में? ना ना, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मुझे लगा था कि सिक्स जीबी रैम इसका बेस वेरिएंट हो सकता है, बट यहाँ पे एक और चीज सामने निकल के आया है, OnePlus Nord Lite करके एक फोन और आने वाला है या फिर आ सकता है, ऐसा कुछ जो है लीक निकल के आया है। तो हो सकता है कि अगर ये सीरीज चलेगा तो जो लाइट वाला वेरिएंट है उसमें सिक्स जीबी रैम शायद देखने को मिल जाए, इसलिए मैं ये सिक्स जीबी को कंसीडर नहीं किया। बाय the way, जो वेरिएंट हमने आपको बताया उसके बेसिस पे आपको क्या लगता है इस फोन का क्या प्राइस हो सकता है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझे जरूर बताइए। बात करें प्रोसेसर की तो पहले से ही सबको पता था कि इसमें Qualcomm Snapdragon 765G processor देखने को मिलेगा। That means कि ये फोन जो है 5G को सपोर्ट करेगा। बात करें इस फोन के बैटरी क्षमता की तो भैया इसमें आपको 4115 mAh का बैटरी कैपेसिटी देखने को मिल जाएगा 30 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। ये फोन आपको थोड़ा सा डिसअपॉइंट कर सकता है क्योंकि इसमें आपको 3.5 mm जैक नहीं देखने को मिलेगा ईयरफोन वाला, तो वो आप भूल जाओ। बात करें अगर इसके कैमरा की तो एंड्रॉयड सेंट्रल में एक आर्टिकल छपा था, उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूं। इस फोन में आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलने वाला है। 48 मेगापिक्सल का primary sensor Sony IMX 586, aperture size 1.75। Primary camera में आपको EIS और OIS दोनों देखने को मिलेगा। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा। 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, एपर्चर साइज 2.4 और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस, एपर्चर साइज 2.4। बात करें अगर इसके फ्रंट कैमरा की तो डुअल कैमरा आपको फ्रंट साइड देखने को मिल जाएगा। 32 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सोनी IMX 616, aperture size 2.45। Secondary camera 8 megapixel का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस आपको देखने को मिल जाएगा। तो भैया अगर आप एक कैमरा लवर हैं, आपको ज्यादा कैमरा चाहिए तो ये फोन में आपको 6-6 कैमरा मिलने वाला है, यानी 6 कैमरा मिलने वाला है। ओके, 48, 32, 8, 5, 2, मतलब भर भर के है। देखो भैया 48 हो या फिर 64 हो या फिर 108 हो, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि कितना मेगापिक्सल का है। पिक्सल तो बस एक बस हवा है, फोटो से मतलब है, अच्छा आना चाहिए। आप क्या सोचते हो वो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, जितना भी था मैंने आपको बता दिया। इसमें से बहुत चीज़ें जो है आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगा। हो सकता है 10 से 5% आपको वो चीज़ देखने को नहीं मिले जो कि हमने आपको अभी बताया है गुफ्तगू करके। ओके, बाय the way इस फोन के बारे में आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।